Hello guys, welcome back to a new video. आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे अगले वीक का आउटलुक क्या लग रहा है एज ऑफ नाउ। तो वीडियो को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं एंड स्टार्ट करते हैं हम लोग यहाँ पे BANKNIFTY के साथ। BANKNIFTY अभी करंटली उस सपोर्ट पर है जहाँ पर प्रीवियसली बहुत ही बड़ा एक सपोर्ट जोन ऑलरेडी बन रखा है, राइट। अगर हम यहाँ पर लाइंस ड्रॉ करें तो आप लोगों को रियलाइज होगा कि एक पूरा जोन ही ऐसा है जहां पर पहले भी एक बहुत ही मेजर एंड मैसिव सपोर्ट था एंड अभी भी हम लोग वहीं पर है। अच्छा, ऊपर की साइड पर अगर आप लोग देखो तो हम लोग को एक ब्रेकआउट जरूर मिला था हमारे इस लेवल से, जिस लेवल के नीचे आज मार्केट बेयरिश रहना चाहिए था। ये कल मैंने आप लोग को अपडेट किया था, तो इस लेवल के नीचे मार्केट जो था बेयरिश रहना चाहिए था। वहां से हम लोग को फॉल देखने को मिला, बाउंस हुआ, बाउंस होकर इस लेवल के ऊपर भी वन आवर पे कैंडल क्लोज हुई है एंड then ऊपर से हमको रिजेक्शन देखने को मिला है। तो this is kind of a bull trap. लोग बुल ट्रैप हुए भी है। हम लोगों ने इस मूव पर बिल्कुल भी छेड़खानी नहीं की, although now looking at it लग रहा था कि एक कॉल ली जा सकती थी, बट मेरे दिमाग में थोड़ा बहुत ये जो ट्रैप वाला सीन था ये था स्टार्टिंग में, एंड ये जो गैप था ये फिल हो चुका है। ओके, तो मंडे के लिए गाइस जो अब हमारे पास इंपॉर्टेंट लेवल्स बनेंगे वो सेम 44,100 वाला लेवल बनेगा। ऑन टॉप ऑफ दैट अगर आप लोगों को याद होगा तो पहले हमारे पास 44,151 का ऑल टाइम हाई था, तो अब उसकी जगह हम 44,100 को ले रहे हैं एंड इस लेवल के नीचे हम लोग को एक बेयरिश मूव देखने को मिलना चाहिए। अच्छा, वो जो बेयरिश मूव होगा उसका टारगेट थोड़ा सा बड़ा होगा। क्यों बड़ा होगा? क्योंकि ये जो रेंज लो है आ, हम लोग स्ट्रेट अवे उसका टारगेट वहां से करेंगे, ठीक है। एंड आज का जो बियर लेवल था वो अब हमारा नेक्स्ट बुल लेवल बन जाएगा एंड इस लेवल को हम लोग क्लोजिंग बेसिस पे देखेंगे। ऑल्दो जो चांसेस हैं वो इस बुल लेवल के ब्रीच होने के थोड़े से कम है, रीजन बीइंग कि हम लोग को ऑलरेडी एक बुल ट्रैप मिल चुका है, ठीक है। चांसेस कम है बट इसका मतलब ये नहीं है कि वो ब्रीच नहीं हो सकता। तो हम लोगों ने सिर्फ जो हमारे लेवल्स है लेवल के बेसिस पे हम लोगों ने एनालिसिस को रखना है। एज ऑफ नाउ जो नज़र आ रहा है वो ये है कि मार्केट को यहाँ से हल्का सा और नीचे जाना चाहिए। मार्केट लोअर लेवल्स पर ही क्लोज हुआ है, जहाँ पर मॉर्निंग में ये ओपन हुआ था उससे भी नीचे क्लोज हुआ है, तो थोड़ा सा बियरिश साइन है ये BANKNIFTY के लिए, ठीक है। तो हम लोग वेट करेंगे 44,100 के टूटने का, जिसका हमारा टारगेट बनेगा 43,850 एंड उसके बाद जैसा भी होगा वो मैं फिर आप लोगों को जो Telegram चैनल है जो कि आप लोगों के लिए आपकी सपोर्ट के लिए खोला गया है उसके अंदर मैं अपडेट कर दूंगा। आज भी मैंने आप लोगों को nifty का ओवरव्यू अपडेट किया था Telegram चैनल में, तो nifty आप लोगों ने देखा ही होगा। हम लोगों ने आ, हमारा जो बियर लेवल था वो था 760 के आसपास, राइट। एंड 740 से 760 के बीच में एक रिजेक्शन एक्सपेक्ट किया था। सुबह ही सुबह हम लोग को एक बहुत मेजर रिजेक्शन देखने को भी मिला था। हमारे लेवल से ऑलमोस्ट 60 पॉइंट्स नीचे आया था। फिर उसके बाद एक ब्रेकआउट देखने को मिला एंड हम लोग को यहाँ पर कोई भी क्लोजिंग नहीं देखने को मिली। अच्छा, माइंडेड nifty का चार्ट BANKNIFTY से काफी ज्यादा बुलिश लग रहा है। हम लोग अपने बॉटम से काफी ज्यादा ऊपर है एंड BANKNIFTY, अब आप इस चीज़ को ऐसे देख लो कि यहाँ पर ये जो सपोर्ट है BANKNIFTY सपोर्ट पर आज आकर क्लोज हुआ है and Nifty on top of it, Nifty बहुत ही ज़्यादा ऊपर है। तो जो nifty है उसकी bullish strength as of now थोड़ी ज़्यादा नज़र आ रही है BANKNIFTY से। तो हमारे पास जो पिछले लेवल्स थे, सेम ओल्ड सेवन, नाइनटीन सेवन नाइनटी का level should be a good bull level and इस लेवल के ऊपर ऑल्दो मैंने आज आप लोगों को Telegram चैनल में पोस्ट किया था कि जी हमारा जो बुल व्यू, जो बियरिश व्यू है वो इनवैलिडेट हो चुका है, बट हम लोगों को कोई कैंडल क्लोज नहीं मिला एंड ऊपर से हम लोगों को एक रिजेक्शन देखने को मिला। काफी लोअर लेवल्स पर मार्केट आज बंद हुआ है। सुबह का जो इनिशियल हाई लगा था उसको एज अ सपोर्ट मान के यहाँ पर आज मार्केट ने क्लोजिंग दी है, ठीक है। तो ओवरऑल अगर आप लोग इस चीज को नोटिस करो तो 790 is a good enough bull level जिसके ऊपर हम लोग को टारगेट्स 19840 एंड 19900 के टारगेट्स मिलेंगे। टारगेट मेरा अभी भी सेम इंटैक्ट है। अगर हम यहाँ पर इस चीज़ को नोटिस करें तो 19900 यहाँ पर ये जो गैप फिलिंग जोन है, इस गैप को हमें फिल करना पड़ेगा जब भी हम लोग ब्रेकआउट लेंगे, तो होपफुली वो ब्रेकआउट हमको देखने को मिले। मैं आपको अगेन सेम चीज़ बोल रहा हूँ, थोड़ा सा nifty एंड BANKNIFTY के व्यू में डिफरेंस क्रिएट हो सकता है क्योंकि BANKNIFTY काफी ज्यादा बियरिश नजर आ रहा है एंड nifty जो है वो स्टिल थोड़ा सा बुलिश है। तो हम लोग nifty का स्टिल बुल व्यू ले सकते हैं, बट BANKNIFTY को काफी ज्यादा एक बड़ा लेवल है 44,400, वो ब्रीच करना पड़ेगा तब बुलिश होगा। nifty हाउएवर यहाँ से 50-60 पॉइंट्स ऊपर जाएगा तो ये अपने आप ही बुलिश हो जाएगा। तो इन चीजों में थोड़ा सा हम लोग को डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। इसके अलावा जो कोई भी लेवल्स होंगे वो मैं आपको Telegram में डाल दूंगा। आ, उस चीज़ के लिए आप लोग प्लीज़ वो जो सपोर्ट ग्रुप है हमारा आप लोगों की हेल्प के लिए जो ओपन अप है, नीचे लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप जाओ जाके चेक करो। एंड इस वीडियो को यहीं तक ही रखते हैं। अच्छा, आप लोगों को अगर एक स्टॉक्स के अपडेट का वीडियो चाहिए तो कल मैं घर पहुंच जाऊंगा, मैं आप लोगों के लिए कल एक वीडियो ज़रूर बनाकर डाल सकता हूं। तो मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर बताना कौन से nifty 50 के स्टॉक्स हैं जिनको हम लोग कवर करें। सारे स्टॉक्स तो नहीं कवर हो पाएंगे, बट हाँ पाँच छः अच्छे स्टॉक्स जो अच्छा मूव देने के लिए तैयार खड़े हुए हैं उन स्टॉक्स को हम लोग कवर करने का ट्राई करेंगे, ठीक है। So that's pretty much it from my side. Thanks for watching and please जाते जाते अगर आपने यहाँ तक इस वीडियो को देखा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। हम लोग टारगेट कर रहे हैं इस वीकेंड में हमारे 11,000 सब्सक्राइबर्स अगर कंप्लीट हो जाए, ओनली 60 सब्सक्राइबर्स हमारे कम है 11,000 में से, तो होपफुली अगर 1000 लोग भी इस वीडियो को देखेंगे तो प्लीज़ आप 60 न्यू सब्सक्राइबर्स सब्सक्राइब करो, हमारा सब्सक्राइबर गोल कंप्लीट हो जाएगा एंड होपफुली इस वीकेंड पर ये चीज़ हो पाए। तो that's pretty much it. Thank you and I will see you guys in the next video. Take care.